नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। सबसे पहले तो आपको नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। चैत्र मास शुक्ल पक्ष 9 अप्रैल और 2081 जो हिंदू का नया संवत्सर आरंभ हुआ है, उसकी वजह से चार राशि वालों को क्या कुछ प्रभाव आएगा, मेष से लेकर के कर्क राशि वाले हैं, वो इस साल की जो मंत्रिपरिषद की जो घटना हुई है उसकी वजह से आपको क्या प्रभाव आ सकता है, इस वीडियो में उसकी मैं चर्चा करूँगा। और वीडियो का जो आधार बिंदु रहने वाले हैं, जिसको लेकर के हम वीडियो को आगे बढ़ाएँगे, वो है इस वर्ष के राजा जो कि मंगल महाराज हैं, और जो मंत्री है, जो एडवाइज़र कैपेसिटी में इस साल बैठे हुए हैं, वो है शनि महाराज। तो मंगल और शनि को आधार बिंदु बनाते हुए चार राशि वालों पे हम चर्चा करेंगे। और इस वर्ष होने वाले कुछ बड़े गोचर, जैसे कि देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में गोचर कर जाएँगे, उसको भी आधार मानते हुए हम वीडियो में चर्चा करते हैं। सबसे पहले मेष राशि वालों की बात करूँगा। मेष राशि वालों के लिए आपके जो लग्नेश है मंगल, इस वर्ष राजा की पदवी पे आ गए हैं। और मेष राशि वालों के लिए ये वो स्थान होता है जहाँ सूर्य महाराज उच्च का महसूस करते हैं। सूर्य की जो गर्मी है, सूर्य का जो तेज है, और मंगल को जो राशि में जाकर के वो अग्नि स्वरूप हो जाते हैं, मतलब वो एनर्जी जो किसी काम में आ जाए, ऐसा प्रकाश, सूर्य का प्रकाश जो कब जब एग्जीक्यूशन में हो जाता है, जब क्रियान्वित करने के लिए आता है, तो मेष राशि में पहुँचता है। और इसी वर्ष जैसे मैंने कहा कि ये राजा की पदवी पे आ गए, तो अब राजा अपने हिसाब से जो है वो चीज़ों को देखेगा। तो मेष राशि वालों के लिए सबसे पहले तो आपके व्यक्तित्व में इस प्रकार का प्रभाव आ जाएगा कि आपका दबदबा, आपका मान सम्मान, आपका रुतबा इस प्रकार बढ़ जाए कि जो भी लोग आपसे मिले, जो भी आपसे संबंध बनाए, आपके काम सहज रूप से सफल या सिद्ध हो जाए। कोई बीमारी रोग से आप इससे पहले से ग्रसित थे तो वो बीमारी रोग आपका यहाँ पर दूर हो जाएगा। और इस वर्ष आपको कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है जो कि बहुत पवित्र आत्मा हो, चाहे वो गुरु के रूप में हो सकता है या कोई फ्रेंड है या कोई फिलोसफर है, जो आपके जीवन की दिशा को बहुत उत्तम तरीके से आगे बढ़ाएगा। बहुत अच्छा समय आपके लिए है। कोई ना कोई आपको डिफेंड करेगा, कोई ना कोई आप, आपकी रक्षा के लिए या कोई आपके हितों को साधने के लिए इस वक्त, इस साल आपको ऐसा व्यक्ति जरूर मिलेगा। तो विवाह की ये परिस्थितियाँ हो सकती हैं, कोई जीवन साथी आपको इस वर्ष मिल सकता है। तो मंगल की परिस्थिति बहुत उत्तम है। आपकी कमजोरी है कि आप जल्दबाजी बहुत करते हैं, अधीर हो जाते हैं, इम्पेशेंट हो जाते हैं, क्रोध करने लग जाते हैं, तो उससे इस वर्ष आपको बचाव करना होगा, क्योंकि ये राजा है और राजा जो होता है अपनी प्रजा का सभी जो होती है उसके लिए जो प्रजा स्वरूप है उन सभी की देखभाल करता है, किसी के साथ ज़्यादा या कम का भाव नहीं करता है। अगर आप ऐसा भाव करेंगे तो आप दिक्कत में आ सकते हैं। तो मेष राशि वालों को इस वर्ष किसी पे क्रोध, हिंसा जैसी कोई कार्यवाही नहीं करनी है। शनि महाराज आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं, वो मंत्री हैं। अब वो आपको एडवाइस देंगे, वो आपको गाइड करेंगे, जो कि रोजगार, काम धंधे से लेकर होगा। विदेश जाने की परिस्थिति यहाँ बन सकती है, सुख सुविधाओं में वृद्धि यहाँ पर होती हुई आपकी नजर आएगी। और कोई काम जमीन से संबंधित आपका जो काफ़ी लंबे समय प्रॉपर्टी से संबंधित कोई विवाद है, झगड़ा है, वो इस साल सुलझ जाएगा और आपकी ज़मीन बिक सकती है बहुत अच्छे दामों में। और साथ ही साथ इस साल अगर आप कोई फ्लैट खरीदना चाहते हैं, ज़मीन खरीदना चाहते हैं तो मेष राशि वाले वो खरीद सकते हैं। नया मकान बदलना है, इस प्रकार की परिस्थिति भी मेष राशि वालों के साथ बन रही है। अगली राशि वृषभ राशि है और वृषभ राशि के जो स्वामी है शुक्र महाराज, इस घर में जाकर के चंद्रमा जाकर उच्च के हो जाते हैं वृषभ राशि में। और चंद्रमा जो है वो एक संरक्षण है, चंद्रमा जल तत्व है और जल का काम होता है किसी को सींचना, किसी को आगे पोषित करना। इस प्रकार से मात, माता का जो गुण होता है वो मातृत्व है, बच्चे को आगे बढ़ाना, बच्चे की परवरिश करना, उसी प्रकार से पालन पोषण वृषभ राशि करती है। पृथ्वी तत्व इसमें निहित रहता है, स्टेबिलिटी की राशि होती है। आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि इस साल इस राशि पे देवगुरु बृहस्पति का गोचर होना है। तो अब आप देख लीजिए, जो भी कुछ आप इससे पहले करते हो, जो भी काम धंधा, जो भी कार्य व्यवसाय आप करते हो, उसकी एकदम से मुनाफा उस कार्य में बढ़ता हुआ नजर आ जाएगा। जॉब्स में है तो सरकारी जॉब में उन्नति तरक्की आपको मिल जाए, प्राइवेट है उसमें भी अपने टारगेट अचीव करते हुए आप आगे बहुत अच्छे तरीके से बढ़ेंगे। देवगुरु बृहस्पति की वजह से जो बिजनेस करते हैं, जो इंडस्ट्रीज करते हैं, उनका काम व्यवसाय बहुत अच्छे से आगे बढ़ेगा। ये बहुत बहुत ज़बरदस्त परिस्थिति आपके लिए है क्योंकि आपके लगन में देवगुरु बृहस्पति इस साल गोचर करेंगे। मंगल की बात करूं तो मंगल आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से जो राजा है वो बारहवें भाव में है, सप्तम भाव के स्वामी होते हैं। तो मंगल इस समय जो है विदेशों से कोई संबंध बनाएगा, पार्टनरशिप में आपको लाभ की परिस्थितियां यहाँ उत्पन्न करता हुआ नजर आएगा। और शनि की बात करूं तो वृषभ राशि वालों के लिए शनि बहुत योग कारक होते हैं। आपके नवम और दशम स्थान जो केंद्र और त्रिकोण भाव के स्वामी होकर के इस वक्त मंत्री परिषद में है, तो कहीं विदेश जाने की परिस्थितियां शनि महाराज की वजह से बनती हुई नजर आएंगी। उच्च अध्ययन के लिए शनि महाराज यहाँ पर आपको प्रेरित करेंगे। हवाई यात्राओं का ये समय आपके लिए हो सकता है। जो कृषक है, बागवान है, उनके लिए बहुत अच्छा समय ये वाला रहने वाला है। वृषभ राशि वालों के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति आपके लिए यहाँ बन रही है। और इसी के साथ साथ वृषभ राशि वालों के लिए इस वर्ष जो है ग्लैमर वर्ल्ड से जो लोग जुड़े हैं, जो fashion world, model, acting, direction, इन सभी प्रोफेशन कार्य धंधों में आपको मंगल और शनि की जो ये परिस्थिति है इस वर्ष की, जो राजा और मंत्री के रूप में आपको बहुत ज़बरदस्त सफलताएं दिलाएगी। सफलताओं के परचम यहाँ पर आप लहराते हुए नजर आएंगे। और वृषभ राशि वालों के लिए अगर हम इनकी कमजोरी की बात करें तो इस वर्ष जो आपको ध्यान रखना है वो फजूल के खर्चे नहीं करने हैं, फजूल की यात्राओं पर नहीं जाना है। जहाँ जिसकी जितनी ज़रूरत है आप उतना खर्चा कीजिए और कुछ जीवन में बदलाव लाइए। ये वर्ष बदलाव का है और आपको कुछ ना कुछ बदलाव अपने जीवन में करना चाहिए। जो एक तरीके से जो डर रहा है उसको इस वर्ष आपको बदलना है। तो वृषभ राशि वाले इस प्रकार से इस गोचर का बहुत उत्तम लाभ ले सकते हैं जो नया संवत्सर आपके लिए लेकर के आएगा।
अगली राशि मिथुन राशि है और मिथुन राशि वालों की बात करूँ तो आपका जो जो आपके दशम स्थान के स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति और सप्तम स्थान के स्वामी बृहस्पति आपके बारहवें भाव में गोचर करेंगे। और बारहवां भाव वो भाव होता है जहाँ पर जाकर के अमूमन सभी ग्रह शुक्र को छोड़ करके खराब प्रभाव देते हैं। परंतु देवगुरु बृहस्पति की ये जो परिस्थिति यहाँ पर है, इस ये आपको किस प्रकार से लाभ देगी, उसका कारण बनेगा कि आपकी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति को केंद्राधिपति दोष लगता है और उसका स्वामी अगर अष्टम भाव में चला जाता है या बारहवें भाव में चला जाता है तो उस दोष से कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा कमी महसूस होगी। तो ये व्यापार के लिए बहुत उत्तम परिस्थिति है मिथुन राशि वालों के लिए। मंगल आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से अगर हम देखें तो लाभ स्थान के स्वामी होते हैं और आपकी जन्म कुंडली में मंगल की जो परिस्थिति रहती है वो अष्टम भाव के छठे स्थान के स्वामी भी होते हैं। तो मंगल का जो प्रभाव आपके जीवन में रहता है वो रोग से रहता है। छठा भाव रोग का होता है, ऋण का होता है, शत्रु का होता है, उसी से छठे से छठे स्थान के स्वामी भी होते हैं। परंतु मंगल इस वर्ष राजा है और राजा जो होता है अपने भाव को खराब नहीं करेगा, तो आपको ऋण, रोग और शत्रुओं से इस साल बिल्कुल जो है मुसीबतों से आप दूर होते हुए नजर आएंगे। जमीन शेयर मार्केट से, लॉटरी से या आपका रियल एस्टेट का कोई काम है तो मंगल इस वर्ष आपको पूर्ण रूप से उसमें सफलताएं दिलाएंगे। आप लाइजनिंग का काम करते हैं, उसमें आपकी परिस्थिति इतनी उत्पन्न जबरदस्त होने वाली है, उन्नत होने वाली है कि आपको सबसे अग्रिम पंक्ति में खड़ा कर देगा। सब काम सबसे पहले आपके होंगे, चाहे वो सरकार से हो, चाहे वो प्राइवेट हो। तो मंगल की यह परिस्थिति मिथुन राशि वालों के लिए बहुत उत्तम बनी हुई है। और वहीं शनि महाराज का गोचर भी है, तो शनि महाराज की जो परिस्थिति है, आपकी जन्म कुंडली में भाग्येश भी होते हैं, भाग्य स्थान के स्वामी शनि महाराज हैं। शनि की ये परिस्थिति इस वर्ष जो है वो जो मंत्री के रूप है वो आपको भी विदेशी यात्राओं के लिए भेज रही है। धर्म कर्म के लिए, आपके कार्य व्यवसाय में, काम धंधे के लिए बहुत उन्नति, बहुत तरक्की भरा यह समय हो सकता है। आपको आपके जमीन कहीं से आपको प्राप्त होती हुई नजर आएगी, खासतौर पर जो पुश्तैनी जमीन है। उसके अलावा जो इनका इंडस्ट्रीज़ का काम है, फैक्ट्रीज़ का काम करते हैं, उनके लिए बहुत उन्नत परिस्थिति है। कम्युनिकेशन, IT field से जो लोग जुड़े हैं, मार्केटिंग से जो लोग जुड़े हैं, लाइजनिंग का जो लोग काम करते हैं, लेखन का जो काम करते हैं, या किसी न किसी रूप में जो कमीशन अर्न करते हैं किसी चीज़ को बेच करके या किसी चीज़ की सौदेबाजी करके, उनके लिए मिथुन राशि वालों के लिए वर्ष बहुत उन्नत रहने वाला है। बहुत तरक्की वाला समय हो सकता है। जो काम बहुत लंबे समय से आपके नहीं हुए हैं, मिथुन राशि वालों के कार्य इस वर्ष सिद्ध होंगे। चाहे वो विवाह की परिस्थितियां हों, चाहे वो रोजगार की परिस्थिति हो, चाहे बच्चों की तरफ से कोई खुशी प्राप्त करनी हो, इस वर्ष मिथुन राशि वालों को सभी कुछ प्राप्त होगा। अगली राशि कर्क राशि है और कर्क राशि के लिए विशेष तौर पर जो परिस्थितियां बनने वाली है वो अभी आपके देवगुरु बृहस्पति का गोचर है। भाग्य स्थान के स्वामी होते हैं देवगुरु बृहस्पति आपकी जन्म कुंडली में, और मंगल आपके लिए बहुत योग कारक ग्रह की परिस्थिति में रहते हैं। पंचम और दशम स्थान के स्वामी मंगल महाराज राजा की पदवी पर है और राजा की पदवी पर इस वक्त होने की वजह से आपकी जो हित है, जो आपके डिज़ायर्स हैं, जो आपकी अभिष्ट इच्छा है, उनकी रक्षा करना, आपके हितों की रक्षा करने के लिए मंगल महाराज स्वयं राजा के रूप में आपकी जन्म कुंडली में आए हैं। तो आपके जो हित है वो हो सकते हैं, कोई नौकरी से संबंधित आपका कोई इशू है, विवाद चल रहा हो, वो ठीक हो जाए, कोई परिवर्तन आप करना चाह रहे हैं, चाहे वो रोजगार से संबंधित है, चाहे अपने व्यक्तित्व में किसी प्रकार का कोई बदलाव लाना चाह रहे हैं, चाहे उसके अलावा आप घर को बदलाव करना चाहते हैं, घर की कोई रेनोवेशन, इस वर्ष वो जरूर ये सभी कार्य आपके सिद्ध होंगे। दाम्पत्य सुख में कोई परेशानी, दिक्कत आपको चल रही होगी, वो भी यहाँ पर सुधरती हुई नजर आएगी। उसमें मधुरता, समरसता का भाव यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आएगा। आप इमोशनल बहुत ज़्यादा हैं तो आपको इमोशनल आपकी वीकनेसेस है और वही आपका फॉल्ट है, तो उस इमोशंस को इस वर्ष में आपको बिल्कुल कंट्रोल में रखना है। हालांकि शनि महाराज स्वयं ये कार्य आपके लिए करते हुए नजर आएंगे। बहुत प्रैक्टिकल आप इस वर्ष नजर आएंगे। अपने कार्यों को, अपने काम को आगे निकालने के लिए आप बहुत अच्छे तरीके से इस वर्ष प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे। और ये जो प्लानिंग आपकी होने वाली है, तो इसलिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट इस समय आप कर सकते हैं। जल्दबाजी आपको नहीं करनी है और स्थान परिवर्तन के लिए भी बहुत ज़्यादा धीर नहीं रहना है, अन्यथा ये गोचर आपके लिए बहुत शुभ समाचार लेकर के आ सकता है। अगर आप स्टेबिलिटी से अपने काम को, धैर्य से काम को आगे बढ़ाएं, थोड़ा परसीवरेंस रखें, थोड़ा पेशेंस रखें, तो कर्क राशि वाले बहुत उन्नत परिस्थिति यहाँ से ले सकते हैं। जो आप इस वर्ष, इससे पहले जो आपको डिप्रेशन और एंग्जाइटी की प्रॉब्लम चल रही है, आपके शत्रु बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, चाहे कार्य क्षेत्र की मैं बात करूं, चाहे रिश्तेदारी में, चाहे आपके यार मित्र आपको धोखा दे जाते हैं, परंतु ये परिस्थिति इस वर्ष बहुत आपकी जो है वो बहुत हद तक सुधर जाएगी, क्योंकि मैंने कहा कि आपके हितों की रक्षा करने के लिए मंगल महाराज स्वयं आ गए हैं। तो संतान की तरफ से भी खुशियां इस समय प्राप्त करेंगे। नौकरी, रोजगार, व्यवसाय, काम धंधा, प्रोफेशन, जो कुछ भी आपका है उसमें उन्नति, तरक्की होने वाली है। हाउसवाइफ हैं, बहुत अच्छा समय है। मातृत्व का गुण आपके यहाँ बढ़ने वाला है। संतान के पक्ष से आप सुख प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। घर में सुखों का बोलबाला होने वाला है। एग्रीकल्चरिस्ट के लिए भी ये परिस्थिति बहुत उन्नत बनी हुई है। तो ये नए साल की आज हमने गणना की, जिसमें हमने समझा कि किस प्रकार से सूर्य, मंगल महाराज और शनि महाराज राजा और मंत्री के रूप में इन चार राशि वालों पर कुछ क्या कुछ प्रभाव देंगे, उसको हमने इस वीडियो में समझा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.